Hello friends, welcome to Gargi classes. Date आज की 12 जनवरी 2021। देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस के इंपॉर्टेंट न्यूज़ एंड आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। एडिटोरियल का वीडियो आज का सुबह आठ बजे अपलोड हो चुका था, वो आप जाके देख सकते हो। Gargi Classes की जो वीडियोस का सेक्शन है उसमें आपको उसके जस्ट प्रीवियस वीडियो वही है। ओके, आज देख लेते हैं फ्रंट पेज पे इंपॉर्टेंट आर्टिकल जो आज हम डिस्कस करेंगे। पहला आर्टिकल है that is कि कोर्ट ने स्टे लगाने की बात कर दी और स्टे लगा भी दिया है, और अभी लेटेस्ट न्यूज़ ये है कि कमेटी भी स्टैब्लिश कर दी गई है। बट जो फार्मर यूनियन के मेंबर्स हैं वो बिल्कुल मना कर रहे हैं कि हम लोग इस तरीके की किसी कमेटी के मेंबर नहीं बनेंगे, हमें तो केवल और केवल इन लॉज को रिपील करवाना है। ठीक है, फिलहाल इस आर्टिकल को देखेंगे। इस आर्टिकल में जो भी इंपॉर्टेंट प्रोविजंस है कि क्या सुप्रीम कोर्ट इस तरीके से इंटरवीन कर सकता है, सुप्रीम कोर्ट कर सकता है तो पिछली बार क्या किया था और कौन-कौन से आर्टिकल्स, कौन-कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस है जिनके बेसिस पे सुप्रीम कोर्ट रिव्यू कर सकता है इन लॉज को, जानेंगे इस आर्टिकल से। ठीक है, इसके अलावा हमारे सामने जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल आ जाता है वो ये कि वुमेन एम्पावरमेंट का कभी लिखो तो एक एग्जाम्पल के तौर पे लिख सकते हो कि एयर इंडिया ने, आप देखोगे इनॉग्रल, आप देखोगे ऑल इंडिया क्रू, ठीक है, एयर इंडिया का जो कि सैन फ्रांसिस्को, सैन फ्रांसिस्को से बेंगलुरु फ्लाइट में आया, तो आप देखोगे ये फुल वुमेन क्रू था। ठीक है, तो ये अपने आप में बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है। और इसमें जो क्रू में मेन जो कैप्टन थी उनका नाम है जोया अग्रवाल। ठीक है, तो ये चीज़ कहीं ना कहीं कोट कर सकते हैं वुमेन एम्पावरमेंट को लेकर के। फिर बात आ जाती है जीआरई को लेकर के कि जीआरई में स्टूडेंट्स जो है घर से जो एग्ज़ाम दे रहे थे उनमें बड़े गफले पकड़े गए हैं, तो डिटेल तो इतनी ज़्यादा काम की नहीं है। बाकी जीआरई जो है उसके बारे में थोड़ा सा हमें जान लेना चाहिए कि ग्रेजुएट रिकॉर्ड एग्जामिनेशन, ये एक एग्जामिनेशन होता है यूएसए और कनाडा में जो हायर एजुकेशन के लिए जो बच्चे जाते हैं उनको ये एग्ज़ाम पास करनी होती है, चाहे आउट ऑफ इंडिया जाना हो चाहे यूएसए के लोकल लोग हों। और ये एग्ज़ाम कंडक्ट करवाई जाती है एजुकेशनल टेस्टिंग सर्विसेज ईटीएस के द्वारा। यही एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हमने यहाँ पे बात कर ली, बाकी और कुछ इसमें इतना ज़्यादा था नहीं। फिर देखते हैं आगे नेक्स्ट पेजेस पे। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है वो पेज नंबर थ्री पे आप देखोगे ये टाडा के बारे में है। पुराना केस है, ओके, इकतीस साल पुराना, नाइनटीन एटी नाइन का ये केस है, रुबैया सईद का किडनैपिंग केस। तो इसमें टाडा के बारे में देखेंगे और इसके अलावा ये भी देखेंगे कि टेररिज्म को रोकने के लिए इंडिया में और कौन-कौन से प्रोविजंस हैं, या टाडा अभी कंटिन्यू कर रहा है या फिर इसको रिपील कर दिया गया, वो सारी चीज़ें देखेंगे। एक ये इंपॉर्टेंट आर्टिकल है जिसमें आप देखोगे नॉर्थ इंडिया में बताया जा रहा है कि बोलो कोल्ड वेव ये लगातार बनी रहेगी। देखेंगे कोल्ड वेव कब कंसिडर होती है और आप देखोगे इसकी वजह क्या है, वो सारी डिटेल इस आर्टिकल के थ्रू हम जानने की कोशिश करेंगे। ओके, इसके अलावा आगे चलें पेज नंबर पाँच पे अगर आप आते हो तो वहां पर ये देखो, two day maritime security begins today. ये दो टाइम, दो दिन का मैरीटाइम सिक्योरिटी एक एक्सरसाइज है जिसका नाम है सी विजाइल, ठीक है, 2021 से स्टार्ट हो रहा है। और दूसरा आप यहाँ पे जानोगे टॉर्पेक्स, ट्रॉपेक्स के बारे में, तो ये आर्टिकल पूरा देखेंगे डिटेल में कि क्या है इसमें प्रोविजंस, जानने की कोशिश करेंगे। कोई देश यहाँ पे पार्टिसिपेट करता है या इंडिया अकेला ही पार्टिसिपेट करता है, अलग अलग जो भी सर्विसेज हैं उनके मेंबर्स जो पार्टिसिपेट करने वाले हैं। ओके, और आर्टिकल देख लेते हैं जो इंपॉर्टेंट हो। फिर अब सीधा हम आ गए एक्सप्लेन पेज पे, जिसमें यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में इंडिया नॉन परमानेंट मेंबर के तौर पे फिर से एक जगह बना चुका है, 2021-22 के लिए रहेगा। तो क्या इश्यूज हैं, इंडिया ने पिछले सात टेन्योर के टाइम पे क्या काम किया और अभी करने के लिए क्या काम बाकी है, देखेंगे पूरा मुद्दा। और बाकी दोनों आर्टिकल हैं ये हमारे लिए बिल्कुल इतने काम के नहीं है कि ज़्यादा देर तक अगर सांस को रोक के रखोगे तो बोला वायरस का इन्फेक्शन ज़्यादा बढ़ने के चांसेस रहते हैं। तो उसी चीज़ को रिसर्च पेपर के बेसिस पे बताया जा रहा है, बस इतना सा ध्यान रख लेना, ये रिसर्च बोल रही है, ठीक है, ये इतना कुछ काम का है नहीं। आगे चलते हैं वर्ल्ड पेज पे अगर चले तो वहाँ पर हमें देखने को मिलेगा ये चाइना ने डब्ल्यू एच ओ के एक्सपर्ट्स को बोल दिया, बोला कि हाँ थर्सडे को अराइव कर लेंगे और इन्वेस्टिगेशन शुरू कर देंगे कि वायरस जो है कोविड नाइन्टीन का वायरस, उसका ओरिजिन कैसे हुआ, कहाँ से हुआ। उसके पहले क्या है, डब्ल्यू एच ओ ने अपनी कहीं ना कहीं कंसर्न्स भी शो किए थे कि चाइना कहीं ना कहीं रोकने की कोशिश कर रहा है, अलाउ नहीं कर रहा है, तो अभी क्या चाइना अलाउ कर रहा है। तो इसमें से देखने वाली चीज़ है डब्ल्यू एच ओ के बारे में, वो हम यहाँ से जानेंगे। अच्छा, एक चीज़ मैं बता दूं, आज थोड़ा सा इंटरेस्टिंग वे में कुछ करने की कोशिश करूंगा मैं, कुछ नया, कि जो भी बॉडीज़ आ रही हैं आज यहाँ पे सामने, उन बॉडीज़ को न्यूज़पेपर से मैं साइड में ले जा करके आपको उन बॉडीज़ को भी ऑन the spot he discuss कर लेंगे, अलग से कोई वीडियो नहीं डालेंगे अब से, ठीक है। तो जैसे डब्ल्यू एच ओ के बारे में है तो थोड़ी सी ब्रीफिंग दे दूंगा, बाकी आप अपने हिसाब से और देख लेना। धीरे धीरे टाइम के साथ में और ब्रॉडन करते जाएंगे हमारे बेस को, बट अभी फ़िलहाल एक शुरुआत है, आप बस कॉपरेट करते रहिए, ठीक है। देखते हैं आगे क्या है। इकोनॉमी पेज पे एक तो थोड़ा सा अपडेट है जो हम देखेंगे, जिसमें आप देख रहे हो जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स हैं, पर्टिकुलरली बात करें पब्लिक सेक्टर बैंक्स का बेड लोन जिसको हम बोल सकते हैं, वो 9.7 परसेंट था सितंबर 2020 में, जो कि मई 2000 मई तक आते आते बढ़कर कितना हो गया आप देखोगे, मतलब मई से कंपैरिजन में सितंबर में कितना हो गया, वन सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, एक सेकेंड, सॉरी, ये बेसिकली पॉइंट ये है कि 2020 सितंबर में एनपीए की वैल्यू कितनी थी टोटल एसेट्स में 9.7 परसेंट जितनी लेंडिंग कर रखी थी, वो अब बढ़कर के हो सकता है कितना 16.2, मई नहीं ये मई है, सॉरी मैंने गलत देख लिया। खैर आगे देखते हैं, इसमें ये डेटा ये इतना सा ही काम का, ज़्यादा कुछ और है नहीं। और ओवरऑल अगर देखें एनपीएज तो 13.5 परसेंट सितंबर में था, ठीक है। तो ओवरऑल ये पीएसबी की बात हो रही है यहाँ पे, ओवरऑल का मतलब जो प्राइवेट सेक्टर वाले वो बैंक्स भी आ गए हैं, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं आप देख सकते हो एक प्रॉब्लम का कारण बता रहे हैं कि किस तरीके से हमारी इकोनॉमी क्राइसिस का सामना कर रही है। और इसमें देखो मेन जो रीज़न आता है ना कि एनपीएस क्यों बढ़े, देखो 2008 से लेकर के 2010-12 तक बहुत लोन दिए गए थे सस्ते में, ठीक है, क्योंकि उस टाइम इकोनॉमी में बूम था, और वो लोन ही फिर बाद में कन्वर्ट हो गए किसमें, बैड लोन्स में। अब इसको मैनेज करने के लिए बहुत सारी कोशिशें ऑलरेडी की जा चुकी हैं और उन कोशिशों के बारे में अगर आप देखो तो आपके पास में कंटेंट डेफिनेटली अवेलेबल होगा कि किस तरीके से एसेट मैनेजमेंट के लिए काम किए जा रहे हैं, कितने तरीके के बैड बैड मतलब जो बैड बैंक है उनके प्रोविजंस के बारे में बात की जाती है, ठीक है। सरफाइसी एक्ट को लेकर के देख लो, बहुत सारे एक्ट्स अवेलेबल हैं, ठीक है, तो वो आप खुद से देख लेना। ए आर सी, ए आर क्यू, इनके बारे में बात आती रहती है बहुत बार, ए आर सी नहीं ए आर क्यू, ऐसे एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज की बात आती रहती है वो, ठीक है। तो इसमें तो मेन चीज़ यही थी जो हमने यहीं पे देख ली। इसके अलावा जो देखने वाली चीज़ है वो यहाँ पर हमारे सामने आ जाती है। एक तो पॉइंट ये वाला आर्टिकल, यूएस और इंडिया के बीच में नेगोशिएशंस चल रहे हैं अभी, और एक रिपोर्ट अभी आई है, यूएस कांग्रेशनल रिपोर्ट जिसको बोल रहे हैं, उस रिपोर्ट में ये बताया जा रहा है कि इंडिया का मार्केट जो है वो यूएसए के एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस या यूएसए से जो भी प्रोडक्ट आते हैं उनके लिए इंडिया का मार्केट ओपन होगा, और इंडिया का, इंडिया के लिए जो जीएसपी स्टेटस पहले चल रहा था, जो कि जनरलाइज्ड सिस्टम ऑफ प्रेफरेंस था, जिसमें इंडिया को इंक्लूड करते हुए जो भी डेवलपिंग कंट्रीज थे उनको कहीं ना कहीं छूट दी जाती थी, किसके द्वारा ये दी जाती थी, आपके यूएसए के द्वारा। बट वही चीज़ है कि रिपील कर लिया था डोनाल्ड ट्रंप ने, तो अभी उन्हीं पे बातचीत चल रही है उनको रिस्टोर करने की। हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता, ये तो क्लियर लेट होगा। तो मेन जो पॉइंट था वो यही था, इतना सा। फिर बात आ जाती है इधर ये वाली, देखो कोल सेक्टर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा इंडिया की इकोनॉमी को पाँच ट्रिलियन डॉलर की बनाने के लिए। तो ये एक है, आप कह सकते हो कि एक सिंगल विंडो प्लेटफॉर्म तैयार किया जा रहा है, जिसमें दो से तीन साल जब बिडिंग में लग जाते थे, ऑक्शन लगती थी, बोलियां लगती थी, तो दो से तीन साल तक लग जाते थे एक बंदे को कोल माइन लेने के बाद में उसकी माइनिंग शुरू करने में। तो अभी क्या है, उसको जल्दी से करने के चक्कर के लिए सिंगल विंडो, विंडो क्लियरेंस, इससे क्या होगा, ईज ऑफ डूइंग बिजनेस ये हमारे यहाँ पर ज़्यादा और प्रमोट होगा। यहाँ पर एक पॉइंट आ रहा है कि इसमें जो क्लियरेंस मिलेगा ना, उसमें जो इम्पोर्टेंट नाम है वो है परिवेश मैकेनिज्म। मैं बोल रहा हूँ परिवेश मैकेनिज्म, इसके बारे में आप खुद ढूंढोगे कि ये क्या है, कौन से मिनिस्ट्री है या फिर किस तरीके से ये काम होता है। ये मैं बता देता हूँ कि ये एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है जो कॉन्फ्रेंस बेसिस पे काम करता है। अब कौन-कौन से स्टेक होल्डर्स इन्वॉल्व होते हैं वो आप ढूंढोगे इसमें, ठीक है। तो इस तरीके से इकोनॉमी पेज की जो चीज़ें थी वो तो हमने यहीं पे डिस्कस कर ली। बट एक चीज़ यहाँ पे एक कंसर्न आ, आ रहा होगा आपके दिमाग में कि कोल को इतना बड़ा सेक्टर बना करके पाँच ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी का हम ड्रीम ले रहे हैं, तो जो पेरिस क्लाइमेट चेंज एग्रीमेंट है उसमें तो हमने ये कहा है कि दो हज़ार तीस आते आते हमारा तीस से पैंतीस परसेंट जो एमिशन है वो रिड्यूस कर लेंगे दो हज़ार पाँच के लेवल से। तो वो चीज़ें कहीं ना कहीं कंसर्निंग लग रही है, डाउट आ रहा है ना यहाँ पे। बस वही चीज़ है कि कोल को प्रमोट भी कर रही है और एक्सपर्ट्स का कहना भी है, ये बात हमारा नहीं कहना है, एक्सपर्ट्स का कहना है, ठीक है। अब देखते हैं आर्टिकल्स को देख डिटेल में।
फर्स्ट आर्टिकल है जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने स्टे कर दिया है तीनों लॉज को। अब देख लेते हैं सुप्रीम कोर्ट ने प्रीवियसली ऐसा कुछ किया है। देखो 2013 में सुप्रीम कोर्ट की दो जजेस की बेंच ने जब सुनवाई चल रही थी cigarette and other other tobacco product regulation act 2003 के बारे में, तो उसकी वैलिडिटी से रिलेटेड ये रेगुलेशंस थे, ठीक है। तब उस टाइम पे उन जजेस ने क्या कहा था कि मैटर अगर कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी और लेजिस्लेशन का कोई भी एक्ट ऐसा आ रहा है जहां पर कोर्ट को एक बार चेक करना पड़े कि वो अगर वाकई में एक्सट्रीमिटी को क्रॉस कर रहा है कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी बेसिस पे, तो वहाँ पर कोर्ट इंटरवीन कर सकता है। तो एक तो यहाँ पर पॉइंट यहाँ पे आ जाता है कि कोर्ट कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी किस बेसिस पे देखा देखेगा। देखो इतना कुछ हो रहा है तो यहाँ पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या आ रही है, पीस की डिस्टर्बेंस कहीं हो सकती है। तो राइट टू पीस जो है ना वो आर्टिकल 21 के अंडर आ रहा है। बट पॉइंट यहाँ पर क्या आ जाता है कि क्या कोई पिटीशन जो सुप्रीम कोर्ट में लगी हुई है उनमें मेंशन किया हुआ है कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी को, तो यहाँ पर आंसर है जी बिल्कुल भी नहीं। जो हमारे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अटॉर्नी जनरल और सॉलिसिटर जनरल्स हैं उनके द्वारा एक ही आर्ग्यूमेंट दिया जा रहा है कि एक भी पिटीशन में कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी को क्वेश्चन किया ही नहीं गया है, तो सुप्रीम कोर्ट को इस चीज़ में ज़्यादा इंटरवीन करने की ज़रूरत नहीं है। बस हाँ, कॉन्सिलेशन बिठाने की ज़रूरत है कि कैसे भी करके फार्मर्स और जो गवर्नमेंट के बीच में जो स्टेलमेट चल रहा है उसको रोका जा सके। और इसके अलावा आगे देखें तो नेक्स्ट आर्टिकल आ जाता है कि नॉर्थ इंडिया में जो कोल्ड वेव की न्यूज़ डिक्लेयर हुई है इंडियन इंडिया मेटेरोलॉजिकल डिपार्टमेंट के द्वारा, तो उसका मतलब क्या है। देखो जनवरी 15 आज हो गई, जनवरी 12 तो हो ही गई है। तो कोल्ड वेव बोलते क्या है पहले तो वो डेफिनेशन देख लो, ये प्रीलिम्स के हिसाब से बहुत इंपॉर्टेंट है। कोल्ड वेव डिक्लेयर तब की जाती है जब नॉर्मल टेम्परेचर से टेम्परेचर जो है वो 5 से 6 डिग्री नीचे गिर जाए नॉर्मल टेम्परेचर से, ठीक है, तो उस केस में हो जाती है कोल्ड वेव्स। तो आप देखोगे मिनिमम टेम्परेचर जो है नॉर्दर्न वेस्टर्न इंडिया की बात करें और पर्टिकुलरली बात की जाए, ये देखो स्टेट्स जहाँ पर ज़्यादा ये प्रॉब्लम हो सकती है ठंड वाली, Punjab, Chandigarh, Delhi, Rajasthan, north western UP, ठीक है, तो वहाँ पर आप देख सकते हो ठंड का कहीं ना कहीं एक लगातार चलता जा रहा है। नाइट में टेम्परेचर कितना फॉल हो रहा है, 2 से 4 डिग्री सेंटीग्रेड तक नीचे चला जा रहा है। डेंस फॉग की एक्सपेक्टेशन है वो खैर इतनी काम की नहीं है। पॉइंट था यहाँ पर इस आर्टिकल में ये वाला एक तो, ठीक है। दूसरा आप देखोगे इस बारे में जो डिक्लेरेशन है इसी साथ साथ में ये बताया कि साउथ इंडिया में रीजनल मेटेरोलॉजिकल सेंटर जो है उन्होंने ये बताया कि साउथ इंडिया में थंडरस्टॉर्म रेनफॉल होने के चांसेस हैं और इसकी वजह है presence of cycle cyclonic circulation, ठीक है। तो ये दो वजह हैं जिनकी वजह से आप देख सकते हो कि नॉर्थ इंडिया में तो क्या होने का स्कोप है, कोल्ड वेव आने का, और साउथ इंडिया में रेनफॉल आने का।
इसी पेज पे फिर दूसरा आर्टिकल है, वो है टाडा से रिलेटेड। अब इस टाडा से रिलेटेड जजमेंट तो देखो ये केस तो 1989 का है, जो रुबैया सईद है, जो कि यूनियन होम मिनिस्टर लेट जो पुराने जो मोहम्मद मुफ, मुफ्ती मोहम्मद शहीद, ठीक है, उनकी बेटी का किडनैप हुआ था, उससे रिलेटेड ये केस है। तो इसमें बहुत सारे लोगों को सज़ा हो रही है, कोर्ट ने सुनवाई भी की है। तो फिलहाल हम जानेंगे कि टाडा का जो मुद्दा है ये क्या है, ठीक है, देखते हैं इसको डिटेल में। देखो टाडा के बारे में अगर हम देखें तो ये है terrorist and disruptive activities prevention act 1987 में आया था, जिसमें मेन टारगेट क्या था कि कैसे भी करके टेररिज्म को कंट्रोल करना या फिर जो भी ऑर्गेनाइज्ड क्राइम होते हैं उनको रोकना। देखो इसका मिसयूज़ बहुत ज़्यादा होने लग गया था, तो 1995 में फिर इसको बंद कर दिया गया था, ख़त्म कर दिया गया था, लैप्स हो गया था ये लॉ। इसमें टेररिस्ट एक्ट को डिफाइन किया गया था और जो डिसरप्टिव एक्टिविटीज़ थी उनको डिफाइन कर दिया गया था। इसमें आप देखोगे जो सस्पेक्ट्स हैं जिन पे डाउट है उनकी डिटेंशन को भी अलाउ कर दिया था। इवन आप देखोगे बेल भी अलाउ करना बंद कर दिया गया था एक बार तो, ठीक है। साथ में इसमें जो कन्फ्यूजन था वो पुलिस ऑफिसर को लेकर के था कि वो जो कन्फेशन जो था पुलिस ऑफिसर को देकर के, वो कहीं ना कहीं आप देख सकते हो एविडेंस के तरीके से देखने की बात हो रही थी कि पुलिस को अगर किसी ने कन्फेस कर दिया तो वो एविडेंस हो जाएगा, जबकि आप देख सकते हो झूठ भी बोला जा सकता है। बट वही है, फिर इस केस को इसको रिपील कर दिया गया। बट आप देखोगे अभी भी ये केसेस जो हैं, जिसमें अभी हमने देखा 1989 का है वो केस, वो अभी भी इसीलिए चल रहा है टाडा के कोर्ट में, क्योंकि उस टाइम का ये क्रिमिनल के रूल है। इसके अलावा टाडा के बाद में फिर पोटा आया। पोटा की फुल फॉर्म आप जानते ही हैं, प्रिवेंशन ऑफ टेररिज्म एक्ट। जब हमारा एक प्लेन हाईजैक हो गया था, कंधार लेकर के चले गए थे, ठीक है, अजहर महमूद, तभी उसका नाम आता रहता है 1989 में अजहर महमूद को फ्री करवाया था उन लोगों ने बदले में इस हाईजैक के। तो 1999 में ये हाईजैक हुआ था। फिर 2001 में आपको पता होगा पार्लियामेंट अटैक भी हुआ हुआ था, और इसी अटैक की वजह से सीख लेते हुए सेंट्रल पार्लियामेंट विस्टा जो है वो कहीं ना कहीं इनॉग्रेट हो गई है नई पार्लियामेंट के तौर पे, ठीक है। तो ये अपने आप में एक stringent strong anti terror law था। 2002 में ये कानून लाया गया था, ठीक है। इसके लिए भी स्पेशल कोर्ट का इनका प्रोविज़न किया गया था, बट वही बात फिर से इसका मिसयूज़ होने लग गया था, तो 2004 में फिर इसको भी रिपील कर दिया। और अभी करंटली कौन सा लॉ चल रहा है, वो है UAPA, unlawful activities prevention act, ठीक है, जिसको अभी 2019 में अमेंड किया गया था। वैसे ये एक्ट 1967 का है, इंदिरा गांधी गवर्नमेंट के टाइम पे लाया हुआ। इसके बारे में आप खुद रीड आउट करोगे, ठीक है। चलते हैं आगे नेक्स्ट आर्टिकल पे।
नेक्स्ट आर्टिकल है टू डे मैरीटाइम सिक्योरिटी। इसके बारे में एक्सरसाइज की, इसका सेकंड एडिशन शुरू हुआ है जिसमें कोस्टल डिफेंस को, डिफेंस रिलेटेड ये एक्सरसाइज है जो कि 12 जनवरी 13 जनवरी को शुरू हो रही है। और आप देखोगे एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन, कहने का मतलब जो बेस लाइन है वहाँ से 200 नॉटिकल माइल डिस्टेंस तक का जो पूरा वाटर है उस वाले रीजन में ये एक्सरसाइज कंडक्ट की जाएगी। ठीक है, एंटायर कोस्ट लाइन, कहने का मतलब एंटायर का मतलब कितनी कोस्ट लाइन है हमारी, 7516 किलोमीटर्स। और इसका नाम क्या है, सी विजाइल 2021। ठीक है, ये एक बायनियल एक्सरसाइज है, मतलब हर दो साल में एक बार होने वाली है। और आप देखोगे इसमें 13 कोस्टल स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज वो भी इसमें पार्टिसिपेट करेंगे, कोस्टल गार्ड भी, नेवी भी, सब मिल करके। तो ये इंडिया की खुद की ही एक्सरसाइज है, कोई इंटरनेशनल एक्सरसाइज नहीं है, दूसरा कोई कंट्री इसमें पार्टिसिपेट नहीं कर सकता। इसके अलावा एक ट्रॉपेक्स एक्सरसाइज, ठीक है, अब इसी को एक्सरसाइज को ट्रॉपेक्स भी नाम दे दिया गया है। रीज़न बीइंग क्योंकि इसमें आप देखोगे थिएटर लेवल की एक्सरसाइज कंडक्ट की जाएगी। थिएटर का मतलब मैंने आपको बताया था कि किस तरीके से टैकल किया, हमने एक एडिटोरियल भी डिस्कस किया था कि हमारी आर्मी को अब कैसे, हमारे डिफेंस सिस्टम को किस तरीके से काम करना चाहिए। तो जैसे अरेबियन सी थिएटर हो गया, बे ऑफ बंगाल थिएटर हो गया, तो उस तरीके से इनमें यहाँ पर जितने भी स्टेट्स हैं उनकी जो कोस्ट गार्ड है वो और जो नेवी है वो साथ में मिलकर के फिर एक्सरसाइज कंडक्ट करेगी, तो वो एक रेडीनेस डेवलप हो जाएगी, जिसको बोला जाए, इसको ट्रॉपेक्स की फुल फॉर्म में आप देख पा रहे हो theatre level readiness operational exercise, जो कि नेवी के द्वारा हर दो साल में कंडक्ट की जाती है। तो ये दोनों की दोनों कहीं ना कहीं कोइंसाइड कर रही हैं, बस यही चीज़ है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट आर्टिकल आ जाता है इंडिया के क्या स्टेक्स हैं यूनाइटेड नेशन हाई टेबल। देखो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में इंडिया को नॉन नॉन परमानेंट मेंबर के तौर पे आठवीं बार मौका मिला है। यूएसए कहीं ना कहीं अपने खुद के डोमेस्टिक इश्यूज में उलझा पड़ा है, एक लीडरशिप का ट्रांजिशन भी हो रहा है, डोनाल्ड ट्रंप की जगह प्रेसिडेंट बनेंगे जो बाइडन, और चाइना लगातार से अपनी असर्शन क्रिएट करने की कोशिश कर रहा है। पाकिस्तान जो है चाइना के थ्रू कश्मीर मुद्दे को हाईलाइट करने की कोशिश कर रहा है, तो इंडिया पे दबाव है। तो देखेंगे पहले बैकग्राउंड को। देखो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में इंडिया अभी तक सात बार जा चुका है। 1950-51 में जब कोरिया वार था उसमें बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था इंडिया ने। 1967-68 में इंडिया ने रेजोल्यूशन 238 को को स्पॉन्सर किया था कि कैसे भी करके साइप्रस में शांति स्थापित की जाए। तो यूएन का जो मिशन गया था साइप्रस में, उसमें इंडिया ने रेजोल्यूशन में पार्टिसिपेट किया था। ऐसे ही नाइनटीन सेवन टू, अ, 1972 से 73 में बांग्लादेश को मेंबर बनाने के लिए इंडिया ने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की थी, बट परमानेंट मेंबर्स ने वीटो कर दिया था क्योंकि उस टाइम पे पाकिस्तान से अलग हुआ ही था बांग्लादेश, इस वजह से। 1977-78 की अगर बात करें तो अफ्रीकन कंट्रीज़ की वॉइस के तौर पे इंडिया को जाना गया था, जहां पर हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर उस टाइम पे कौन बने थे, 1978, 77, 78 में जनता पार्टी की सरकार आ गई थी, इंदिरा गांधी गिर चुकी थी।
तो अटल बिहारी वाजपेयी जी उस टाइम बन के आए थे। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में नामीबिया की इंडिपेंडेंस के उन्होंने लिए उन्होंने अपनी आवाज़ उठाई थी। ऐसे ही उन्नीस सौ चौरासी पिचासी में इंडिया ने यूएनएससी में रेजोल्यूशन क्लियर किया कि जो पैलेस्टीन का मुद्दा है, लेबनान का मुद्दा है मिडिल ईस्ट में, उसको सॉर्ट आउट किया जाए, उस कॉन्फ्लिक्ट को ख़त्म किया जाए। ऐसे ही 91-92 में हमारे प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव जी भी गए थे, उन्होंने भी अपनी समिट लेवल मीटिंग में पार्टिसिपेट किया था और उन्होंने पीस और सिक्योरिटी को मेंटेन करने की बात कही थी। ऐसे ही 2011-12 में बात करोगे तो इंडिया ने अपनी तरफ से स्ट्रॉन्ग वॉइस में कहा था कि कैसे भी करके पीस कीपिंग मेंटेन रहनी चाहिए और डेवलपिंग वर्ल्ड वर्ल्ड की हमेशा से आवाज़ बनी रही है इंडिया, और काउंटर टेररिज्म और अफ्रीका में प्रॉस्पेरिटी लाने के लिए इंडिया हमेशा काम करता रहा है और उसी को कहीं ना कहीं कंटिन्यू करने की कोशिश की थी। और सीरिया के ऊपर पहला स्टेटमेंट दिया था यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में। तो ऐसे करके सात टर्म हो गए इंपॉर्टेंट। तो 2011-12 का जो टर्म था ना, उस टाइम पे आप देखोगे यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में तेरह सौ तिहत्तर कमेटी जो थी, जो कि काउंटर टेररिज्म से संबंधित थी, उसमें आप उसका एक पंद्रह सौ छप्पन वर्किंग ग्रुप था जो कि इंटरनेशनल पीस और सिक्योरिटी के लिए काम कर रहा था और टेररिस्ट एक्टिविटीज़ को रोकने के लिए काम कर रहा था। दूसरा, सिक्योरिटी काउंसिल की सात सौ इक्यावन और उन्नीस सौ सात कमेटी में भी इंडिया ने बहुत कोशिशें की थी कि कैसे भी करके सोमालिया और एरिट्रिया में शांति आए। कहने का मतलब ये है, यहाँ पर देखने वाली बात है कि यूएनएससी तेरह सौ तिहत्तर, पंद्रह सौ छियासठ, या फिर ये लिखा हुआ है ना कि ये कमेटी कौन सी है, तेरह सौ तिहत्तर कमेटी, पंद्रह सौ छियासठ वर्किंग ग्रुप, ये रिसेंटली न्यूज़ में थी, ये क्या है, तो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल से रिलेटेड है ये, ठीक है। फिर इसके अलावा इंडिया ने अपनी तरफ से और भी जहाँ पर भी डिस्टर्बिंग एरियाज थे वहाँ पर भी अपनी तरफ से बहुत कोशिश की थी। फिर बात आ जाती है इंटरनेशनल कोऑपरेशन की या फिर ऑब्लिगेशंस की। देखो, India UN peace keeping forces में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, इसीलिए इंडिया कहीं ना कहीं डिमांड भी करता रहता है रिफॉर्म्स की। अब बात आ जाती है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में पॉलिटिक्स की। देखो, यहाँ पर हमें पता है कि टोटल पंद्रह मेंबर्स होते हैं, जिसमें पाँच तो हो गए परमानेंट मेंबर और दस हो गए नॉन परमानेंट मेंबर। अब नॉन परमानेंट मेंबर्स जो होते हैं ना, उनसे एक्सपेक्ट किया जाता है परमानेंट मेंबर्स के द्वारा कि ये कोऑपरेट ही करेंगे। अब कोऑपरेट ना करेंगे, अगेंस्ट में चले जाए अगेंस्ट में चले जाएंगे तो उनको रेपरकशंस का सामना करना पड़ता है, और कोऑपरेशन करते हैं तो फिर वही बात होगी, दो साल फिर बाद में केवल बड़ी पावर्स जो हैं वही अपने हिसाब से मनमानी करती रहती है। और यही प्रॉब्लम है क्योंकि उनके पास में वीटो पावर है। वीटो पावर का मतलब क्या हो गया कि अगर उनको लगा, जैसे पांच मेंबर हैं, ठीक है, उन पांच मेंबर्स में से किसी को भी एक को लगा कि भाई ये काम नहीं हो रहा मेरे हिसाब से, तो वो बंदा वीटो पावर का यूज़ करके अकेले के वोट के दम पे उस रेजोल्यूशन को कॉलेप्स करवा देता है।
समझ गए? तो इस तरीके से वीटो पावर का यूज़ करके जो भी कुछ उनको करवाना होता है करवा लेते हैं। तो इंडिया जो है पहले की बात, पहले बहुत बार अपने मुद्दों पर बातचीत की है, तो कहीं ना कहीं एक नाइनटीन नाइन्टीज़ के टाइम पे एक मुद्दा आया था जिसमें आप देखोगे कि इंडिया ने यूएसए को सपोर्ट किया था। उसकी वजह क्या थी? क्योंकि नाइनटीन नाइन्टीज़ में हमारे क्या थी, क्राइसिस थे, बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस का सामना कर रहा था इंडिया, और उसी टाइम पे ये प्रॉब्लम आ गई थी। और यूएसए के सपोर्ट के बिना ना तो डब्ल्यू टी, ना तो वर्ल्ड बैंक सपोर्ट करता, ना आईएमएफ सपोर्ट करता। तो उस केस में क्या हो गया था, इंडिया के ऊपर दबाव था, तो इंडिया ने आप देखोगे यूएसए की फेवर ली। इसी तरीके से अब कश्मीर मुद्दे को इंडिया नहीं आने देना चाहता है, तो फिर से यूएसए की ज़रूरत पड़ेगी इंडिया को। तो कहने का मतलब कॉपरेशन तो हमें देना ही पड़ेगा। बट आज देखो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो इंडिया जो है इकोनॉमिकली बहुत स्ट्रॉन्गर हो गया है, अपने आप में अच्छे से रिकॉग्नाइज होने वाला कंट्री बन चुका है। तो इससे रिलेटेड देखो हमारे जो पुराने जो परमानेंट कमीशन बैठे हुए थे उन्होंने अपनी जितने भी एक्सपीरियंसेस लिखे उनमें एक ही चीज़ बार बार बताई है कि इंडिया ने अपनी तरफ से जो कुछ भी किया है ना, उस केस में कहीं ना कहीं कॉपरेशन का ही एक्सपेक्टेशन की गई और वही इंडिया ने की है। और उसके अलावा दूसरा स्कोप नहीं बचता, क्योंकि वही बात है नॉन परमानेंट मेंबर रह गए ना। अब इश्यूज जो हैं जो इंडिया जिन पे फोकस करना चाहेगा, सबसे पहला तो है रिफॉर्म लाना चाहेगा। देखो सिक्योरिटी काउंसिल को एक्सपेंड करवाने की पूरी कोशिश कर रहा है इंडिया, जिसमें परमानेंट या फिर नॉन परमानेंट दोनों मेंबर्स में। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी मेंबरशिप की अगर बात करें तो उसमें ऑब्जेक्टिव क्राइटेरिया जो भी है, जैसे पॉपुलेशन है, टेरिटोरियल साइज है, जीडीपी की बात करो, इकोनॉमिक पोटेंशियल की बात करो, सिविलाइजेशनल लेगेसी की बात करो, कल्चरल डाइवर्सिटी की बात करो, पॉलिटिकल सिस्टम की बात करो, पास्ट एंड ऑनगोइंग कंट्रीब्यूशन की बात करो, जैसे पीस कीपिंग में इनमें कॉपरेशन, तो वहाँ पर इंडिया अपने आप में बहुत ही स्ट्रॉन्ग कंटेंडर के तौर पे खड़ा दिखाई देता है। टेररिज्म के मुद्दे को इंडिया हाईलाइट करेगा, जिसकी वजह से पाकिस्तान को फिर से घेरने की पूरी कोशिश करने की शुरुआत हो सकती है जल्दी से जल्दी, क्योंकि अब मेंबरशिप शुरू हो गई है 2021 जनवरी से ही। दूसरा, इंडिया ने देखो 1996 में एक comprehensive convention on international terrorism भी एक रेजोल्यूशन अपनी तरफ से मूव करवाया था यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली में, वो उस टाइम पे प्रॉपर नहीं हो पाया था, तो इंडिया फिर से अपनी तरफ से कोशिश करेगा। इसके अलावा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में अजहर महमूद को यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के one one two six seven sanction committee, जिसमें इंटरनेशनल टेररिस्ट डिक्लेयर किए जाते हैं, उसमें इंडिया ने अपनी तरफ से पूरे जोरों शोरों से ताकत लगाई थी और अजहर महमूद को फिर बाद में डिक्लेयर भी करवा दिया गया था। तब से और तो उसके बाद में आप देखो अलकायदा, आईएसआईएस जैसे जो इंटरनेशनल टेररिस्ट ग्रुप्स हैं उनको भी टेररिज्म की लिस्ट में डालने के लिए इंडिया पूरी कोशिश लगातार करता चला आ रहा है। ठीक है, चाइना की बात करें, चाइना के चैलेंज की, देखो चाइना इंडिया के साथ में बहुत जगह पे कॉन्फ्लिक्ट करता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। इसके अलावा चाइना की खुद की पकड़ है ना वो बहुत बढ़ गई है। यूनाइटेड नेशन के जितने भी ऑर्गेनाइजेशंस है ना यूनाइटेड यूएन के काम में, उनमें से छः की चेयरमैनशिप तो चाइना के हाथ में आप देखो। दूसरा, पैसिफिक रीजन में या इंडिया चाइना बॉर्डर पे लगातार आप देख सकते हो 2020 के पूरे साल में हमने देखा कि अपनी अग्रेशन दिखाने की कोशिश कर रहा है। पाकिस्तान चाइना के through United Nation Security Council में कश्मीर मुद्दे को फिर से उठाएगा। तो दिल्ली के पास में भी एक ऑप्शन है, कुछ एक्सपर्ट्स का कहना है कि ताइवान या हांगकांग या तिब्बत वाले मुद्दे को भी चाइना को भड़काने के लिए उठाया जा सकता है कि वो अगर हमारे मुद्दे को, इंटरनल इशू को उठाता है तो हम क्यों नहीं उठा सकते। बट बात यह आ जाती है बहुत सोच समझ के आगे बढ़ने की बात है, क्योंकि पॉइंट ये आ जाता है कि हम सीधा एक तरीके से हम वहाँ पर परमानेंट मेंबर नहीं है, हमारी मेंबरशिप दो साल की ही है। और दूसरी चीज़ आपको बता दूँ, अगर एक्सपेंशन लेना है इस सिक्योरिटी काउंसिल का तो उस केस में वहाँ पर वो जो पांच मेंबर है ना परमानेंट, जिनमें चाइना भी एक है, उसकी कंसेंसस भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाती है। तो वो भी चीज़ हमें ध्यान में रखने की ज़रूरत है। अब फिर बात वही आ जाती है, हमारे जो पहले के यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में जो परमानेंट कमीशन थे हमारी तरफ से यूएन में, जिनका नाम था गरे खान, उन्होंने एडवाइस दी थी सिक्योरिटी काउंसिल के लिए अपनी बुक में कि भाई nothing remains secret in this leakest of all organisation. वैसे तो इसको बोला जाता है कि बड़ी सीक्रेसी में मीटिंग होती है, पर वहाँ पर कुछ भी सिक्योर नहीं होता, कुछ भी बातचीत होगी ना तो पता सबको पड़ता है। तो इंडिया को आगे सोच समझ के आगे चलने की ज़रूरत है, अपने प्ले कार्ड्स को बहुत सोच समझ के खोलने की ज़रूरत है। अब देख लेते हैं यूएनएससी के बारे में थोड़ी और डिटेल। देखो, United Nation Security Council United Nation का आप देख सकते हो बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गन है जो कि इंटरनेशनली पीस को और सिक्योरिटी को मेंटेन करने का काम करती है, ठीक है। इसकी पावर में अगर देखें तो पीस कीपिंग ऑपरेशन को कंडक्ट करवाना, ठीक है, जैसे कोई भी कंट्री, जैसे सूडान में अगर सिविल कॉन्फ्लिक्ट चल रहे हैं, सिविल राइट्स चल रहे हैं, तो उस केस में वहाँ पर पीस, शांति स्थापित करने के लिए, शांति स्थापना के लिए अपने मेंबर्स को भेजता है। यूनाइटेड नेशन की ये इकलौती ऐसी बॉडी है जिसके रेजोल्यूशंस जो है ना वो बाइंडिंग है, समझ रहे हो। एक बार इन्होंने डिक्लेयर कर दिया तो वो बाइंडिंग रहता है किसी भी पार्टी पे जिसके अगेंस्ट में जारी हो। मेंबर्स की बात करें तो सिक्योरिटी काउंसिल में 15 मेंबर है, पाँच Russia, UK, France, China, US, ये तो हो गए परमानेंट मेंबर्स, और बचे हुए 10 मेंबर्स हैं। उन 10 मेंबर्स का हर दो साल में उनका, उनकी मतलब दो साल का टर्म होती है, ठीक है, हर दो साल में वो बदलते रहते हैं। और ये जो परमानेंट मेंबर्स होते हैं इनके पास में वीटो पावर होती है। कहने का मतलब कि अगर उनको नहीं जची कोई रेजोल्यूशन को तो वो रोक सकते हैं उस वीटो का पावर यूज़ करके, ठीक है। दूसरा, यूएनएससी में इन मेंबर्स की बड़ी से होती है कि जब भी सेक्रेटरी जनरल का अपॉइंटमेंट हो रहा होता है किसी भी कैंडिडेट का, तो उसको भी रोक सकते हैं ये वीटो पावर लगा करके, ठीक है। नॉन परमानेंट मेंबर्स की बात करें तो उनका इस इलेक्शन होता है वो रीजनल बेसिस होता है दो साल के टेन्योर के लिए। अब देखते हैं कि क्या इनका सिस्टम, और वो मेंबरशिप जो है, अब आप देखोगे यूएनएससी की मेंबरशिप में जो प्रेसिडेंट जो बनेगा यूएनएससी का वो फिक्स नहीं रहता, हर महीने रोटेट होता रहता है। ये बड़ी काम की चीज़ है, यहाँ पे हर महीने यूएनएससी का नया प्रेसिडेंट बनेगा, तो इसका मतलब इंडिया भी एक बार ज़रूर बनेगा। अब बात आ जाती है कि नॉन परमानेंट मेंबर्स का मेथड क्या है इलेक्ट होने का। देखो कि हर हर साल जो यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली है वो 10 नॉन परमानेंट मेंबर्स में से 5 नॉन परमानेंट मेंबर्स को इलेक्ट करता है। तो हर दो, हर साल पाँच पाँच की होती रहती है, इस तरीके से नए 5 मेंबर ऐड होते हैं, ठीक है, जिनका 2 साल का टेन्योर है। तो डिस्ट्रीब्यूशन की अगर बात करें सीट्स की, तो देखो 10 सीट जो है, दस पाँच तो हमने देखी परमानेंट, नॉन परमानेंट में देखोगे तो 5 सीटें तो हैं वो है अफ्रीकन और एशियन कंट्रीज़ के बीच में बांटी हुई, दो से एक सीट आप देखोगे ईस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज़ में, और आप देखोगे 2 सीटें लैटिन अमेरिका मतलब साउथ अमेरिका और कैरेबियन कंट्रीज़ के बीच में, और 2 ऐसी सीटें हैं जो कि वेस्टर्न यूरोप और अदर कंट्रीज़ के बीच में बांटी हुई है। तो ऐसे करके 10 नॉन परमानेंट मेंबर्स की सीट है। अब इंडिया जो है वो अपने लिए ही नहीं, अपनी तरफ से एक ग्रुप में इन्वॉल्व है जिसका नाम है जी फोर ब्लॉक। उसकी डिमांड क्या है कि भाई 4 कंट्रीज़ को परमानेंट सीट दे दी जाए यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल। तो 4 कौन से हैं, वो रहे ये जर्मनी, जापान, ब्राज़ील, इंडिया। तो इनको रोकने के लिए एक कॉफ़ी क्लब बना जिसका नाम है यूनाइटिंग फॉर कंसेंसस, ठीक है। उनका ये कहना है कि इन चारों को एंट्री मत दो, ठीक है। और उसमें कौन कौन है, इंडिया को रोकने के लिए पाकिस्तान, ब्राज़ील को रोकने के लिए अर्जेंटीना, जापान को रोकने के लिए साउथ कोरिया और जर्मनी को रोकने के लिए इटली और स्पेन, और कनाडा, मैक्सिको, ये भी दूसरे और कंट्रीज हैं जो कि इन चारों के एंट्री को नहीं होने देते। ये पड़ोसियों के नाम से आप समझ सकते हो, ध्यान रखना कॉफ़ी क्लब के हिसाब से। तो जी फोर एंट्री चाहता है और कॉफ़ी क्लब इनको रोकना चाहता है, ठीक है। और इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट एंटिटी के बारे में और देख लेते हैं, डब्ल्यू एच ओ के बारे में। तो इसके बारे में ब्रीफिंग है सिंपल सी। देखो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन डब्ल्यू एच ओ की फुल फॉर्म, ये यूनाइटेड नेशन की स्पेशलाइज्ड एजेंसी है। इसको फॉर्म किया गया था 1948 में। हेडक्वार्टर है जिनेवा स्विट्जरलैंड में, सेक्टर है हेल्थ, इंडिया इसका मेंबर जी बिल्कुल है। तो इस तरीके से आज का डिस्कशन यहीं खत्म है। Thank you very much.